तो मेरे प्यारे दोस्तों, पापड़ों का मौसम आ चुका है और इस मौसम में अगर आपने पापड़ नहीं बनाए हैं तो चलिए मेरे साथ इस वीडियो को देखिए और आप भी बनाइए। तो आज मैं बनाने वाली हूँ क्या, सूजी के पापड़। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी सूजी ले रही हूँ, आप कोई सा भी ले लीजिए, मोटा पतला जैसा भी सूजी हो, आप एक कटोरी सूजी ले लीजिए ले लीजिए। यहाँ पे एक कटोरी ले रही हूँ और आप जो भी नाप से बना रहे हैं, कम ज़्यादा जैसा भी, लेकिन नाप एक ही रखें, कटोरी भगोना कुछ भी ले रहे हैं अपने परिवार के हिसाब से। तो आप देख सकते हैं मैंने एक छोटी कटोरी में सूजी ले लिया है, रवा, यानी बहुत सी जगह पर रवा भी कहते हैं, सूजी भी कहते हैं, ठीक है ना, जैसी वो वैसी ले लेना। अब मसालों में आपको लेना है क्या, इसमें हमें डालना है जीरा। तो यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा ले लिया है, आधा छोटा चम्मच नमक ले लिया है, नमक हमें स्वाद अनुसार ही डालना है। और काली मिर्च का पाउडर लेना है, मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है बिल्कुल आधा टी स्पून, आप चाहो तो कूट करके भी डाल सकते हैं। और ये डा, मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई मिर्च। और डालना है इसमें एक चम्मच भर करके बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा, और एक छोटा चम्मच अजवाइन, ठीक है। सारी चीज़ों को लेना है। बेकिंग सोडा नहीं है तो इसकी जगह पर आप पापड़ का खाड़ भी डाल सकते हो। चलिए अब बात करते हैं क्या पानी हमें कितना लेना है। तो मैंने जिस कटोरी से सूजी लिया था, रवा लिया था, उसी कटोरी के नाप से हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है सात कटोरी पानी। पाँच कटोरी पानी मैंने आपको दिखा दिया है, तो मैंने दो कटोरी इसमें और डाल दिया था, तो सात कटोरी हमने पानी यहाँ पे लिया है। और जब ये पानी खोलने लगे यानी कि उबाल आ जाए तो इसमें आप डाल दीजिए सारे मसाले। मसाले डालने के बाद में आपको तुरंत आपको एक बेलन लेना है। तो बेलन की मदद से इसको हम लगातार चला चलाते रहेंगे और जो गैस का फ्लेम इसको धीमा कर देंगे। धीमी आंच पर हम इसको यानी सूजी को डालेंगे और डालते हुए थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, और लगातार इस बेलन की मदद से हम चला लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली ना बने यानी कि लम्स ना बने, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से चलाते हुए आपको धीमी आंच में इसको पकाना है। कितनी देर तक, पाँच से सात मिनट तक इसको पकाना है। जब ये धीरे-धीरे पकेगा तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी फूलने लगा है। आप देखते देख रहे हैं ना, सूजी फूलने लगी है और इसको आपको लगातार चलाना है। लगातार चलाते हुए धीमी आंच पकाइएगा। दोस्तों आप सभी लोग आए हैं Namrata bhadauria vlog चैनल पर। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो कर लेना, और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप इसे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को दोस्तों में शेयर कर देना और वीडियो को लाइक करना, ठीक है। और मुझे कमेंट करके बताना अगली रेसिपी आपको कौन सी चाहिए। चलिए अब यहाँ पर मैंने डाल दिया है क्या, हरा धनिया कटा हुआ, ढेर सारा मैंने धनिया डाल दिया है। धनिया की पत्ती बहुत अच्छी लगती है देखने में, इसका लुक बढ़ाने में ये मदद करती है, साथ ही साथ खाने में भी अच्छी लगती है। चलिए यहाँ पे ये हमारा पाँच से सात मिनट तक इसको पका लिया है। जब आप इसे धीमी आंच में सात मिनट तक पकाएंगे तो इसकी जो सूजी है, एक एक सूजी अच्छे से फूल जानी चाहिए, ठीक है। अगर आपको ऐसा लग रहा है इन केस में कि पानी कम लग रहा है तो एक आध कटोरी पानी और बढ़ा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हमेशा पानी का जो नाप लें, यानी कि जो सूजी का बर्तन नाप लें, उसी नाप से आप पानी को इसमें इस्तेमाल करिए तो पापड़ आपके एकदम से परफेक्ट बनेंगे। तो ये देखिए हमारा सात मिनट हो चुका है। अब यहाँ पे हमारी सूजी तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे में ही गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। तो चलिए मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। अब हमें करना क्या है, अब हमें इसको ढक करके इसको हमें छोड़ देना है, क्योंकि अभी ये काफ़ी गाढ़ा होगा। आप सभी लोग जानते हैं सूजी में जब बनाओ, आप हलवा वगैरह भी बनाते हैं तो अपने आप से जब ये ठंडा होता है तो और गाढ़ा होता चला जाता है। तो इतना गीला आप इसको छोड़ना और इसके बाद इसको ढक करके हम करीबन दो मिनट के लिए इसको हम छोड़ेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। ठीक है, बिल्कुल ठंडा मत करना, बस थोड़ा ठंडा हो जाए जिससे जो कि हम लोग आराम से अपने हाथों से छू सकें। चलिए इसको मैंने छोड़ दिया। अब ये देखिए यहाँ पे मेरे दो मिनट हो चुके हैं। अब दो से पाँच मिनट छोड़ी छोड़िएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए ठंडा भी हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कितना गीला है, ये देखिए बहुत ज़्यादा सूखा भी नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा सूख गया तो फिर पापड़ नहीं बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने आपको दिखा, यानी कि कढ़ाई किनारे निकाल के दिखा दिया है, पापड़ बनने लगा है। तो अब आपको क्या करना है, इसकी बना लेनी है। थोड़ा सा आप इसको कलछी से चलाइएगा अच्छे से। चलाने के बाद में अब आपको इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ बना लेनी है। सबसे पहले हम जिस बर्तन में रखेंगे इन बॉल को, तो उस बर्तन में थोड़ा सा हम ऑयल लगा देंगे, यानी तेल लगा देंगे और थोड़ा सा हाथों में लगाएंगे और इस तरीके से इसके बॉल बनाते चले जाएंगे। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो लाइक करना, इससे मुझे पता चलेगा कि आपने मुझे मेरी वीडियो कितनी पसंद की है। ठीक है, बिल्कुल फ्री होता है, कोई पैसा नहीं लगता है। और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा है और अगली रेसिपी कौन सी चाहिए। तो इस तरीके से हम सूजी के सारे बॉल बना लेंगे। बड़े छोटे पापड़ आप जैसे बनाना चाहें वो आपकी मर्जी है। तो इस तरीके से आप बना लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे पापड़ बन चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर 22 से 23 पापड़ हमारे बन बन चुके हैं, यानी कि बॉल्स तैयार हो गई हैं। अब इनको हम ले चलते हैं धूप में। आप चाहें तो इन पापड़ों को पंखे में भी सुखा सकते हो। तो यहाँ मैंने एक पॉलीथीन लिया है और पॉलीथीन के ऊपर ही मैंने सूजी का बॉल रख दिया है। इसके ऊपर से एक पॉलीथीन रखी है और प्लेट से इसको दबा दिया है। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक पापड़ बना दिया है। आप इसी तरीके से दो पापड़ एक साथ साथ में बना सकते हैं, बस बड़ी पॉलीथीन होने चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से हम प्लेट लेंगे और प्लेट से इसको दबाते जाएंगे। बिल्कुल सिंपल तरीका है, आसान तरीका है। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ज़्यादा प्रेस करिएगा और पापड़ को बहुत ज़्यादा पतला ना करें, बहुत ज़्यादा पतला करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। और अगर आपको लग रहा है कि पापड़ मोटा हो गया है, प्लेट से नहीं दब रहा है, तो आप इस तरीके से पापड़ को फैला भी सकते हो। तो मैंने आपको सारे तरीके बता दिए हैं, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, लेकिन पापड़ को बहुत ज़्यादा पतला मत करना। तो ये देखिए मैंने आपको फैला के दिखा दिया। तो इस तरीके से भी आप पापड़ को बना सकते हो। प्लेट से नहीं बनाना है तो हाथों से ही बना सकते हो। तो इसी तरीके से मैं सारे पापड़ों को बना लूँगी और इसे मैं धूप में सुखा दूँगी। एक दिन की धूप में ये सारे पापड़ मेरे सूख चुके हैं। तो ये देखिए मैं आपको इसकी दोपहर की क्लिप दिखा रही हूँ। सुबह ही मैंने नौ साढ़े नौ पे पापड़ बना लिए थे और दोपहर में इतने सूख चुके हैं और शाम तक मेरे पापड़ पूरे सूख गए हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है पापड़ नहीं सूखे हैं तो दूसरे दिन धूप में और रख देना। तो लीजिए दोस्तों, आप देख सकते हैं ये हमारे जो पापड़ हैं बन करके तैयार हो चुके हैं बिल्कुल बढ़िया से। अब इनको आप कैसे खाएंगे मैं बताऊंगी। चलिए अब इनको मैं आपको सेक के दिखाती हूँ। इन पापड़ों को आप साल भर के लिए आराम से बना करके स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। अब देखिए इसमें जो हमने सोडा डाला था, इससे क्या हो रहा है, जो हमारा पापड़ है आप देख सकते हैं कितना बड़ा हो गया, कितना अच्छा फैला है। सोडा से ये होता है, सोडा नहीं है तो पापड़ खांड यूज यूज कर लीजिए, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी चीज़, बेकिंग सोडा तो सभी के पास में होता है, मीठा सोडा सभी के पास होता है, आप इसमें इस्तेमाल करिए। देखिए कितना अच्छा पापड़ फूल रहा है और कितना बड़ा हो रहा है, छोटा साइज और बड़ा पापड़ हो रहा है। तो इस तरीके से पापड़ को भूनिएगा, भून करके इसको आप इंजॉय करिएगा चाय के साथ में। बच्चे आपके बहुत पसंद करेंगे, बड़े भी पसंद करेंगे। तो इस तरीके से पापड़ों के मौसम में पापड़ बनाइए, खाइए, होली के त्यौहार में बनाइए, खाइए। तो ये लीजिए, ये देखिए मैं आपको तोड़ करके भी आपको दिखाती हूँ। सुना आपने आवाज़ पापड़ का, कितना अच्छा कुरकुरा पापड़ बनकर के तैयार हो गया है। और दोस्तों किसी किसी के घर में तो बारह महीने पापड़ खाए जाते हैं खाने के साथ में। तो आप इसको बनाइए, एंजॉय करिए। और भी मैं पापड़ों की रेसिपी लेकर के आऊँगी, एक एक आपके साथ में शेयर करूँगी। मैंने वीडियो बना रखी है। ऐसी और भी वीडियो यानी कि रेसिपी देखने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक।